कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय जयपुर के तत्वाधान में शुरू किए गए gyan sudha चैनल पर मैं Assistant professor M P BHURIA, government law college Churu की ओर से इस वीडियो को शुरू करूं। इससे पहले माननीय आयुक्त महोदय और आयुक्तालय की ओर से इस चैनल की समस्त कंडक्टिव, कंडक्टिंग बॉडीज़ को मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद देना चाहता हूं। ये एक इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म जो क्रिएट किया गया है राज्य के समस्त महाविद्यालयों के स्टूडेंट्स के लिए, और मुझे खेद है कि लंबे समय तक मैं इस चैनल के लिए किसी प्रकार का वीडियो पेश नहीं कर सका, और आज के इस मेरे पहले वीडियो के माध्यम से मैं मेरे एक शैशव प्रयास को शुरुआत दे रहा हूं और उम्मीद करता हूं कि मेरे द्वारा बनाए गए वीडियो में अगर किसी प्रकार की कमी रहती है तो उसको सुधारने के लिए मुझे सजेशन, अ, इस चैनल की कंडक्टिंग बॉडी से समय-समय पर मिलता रहेगा। <clears throat> आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं राज्य के समस्त विधि महाविद्यालयों में संचालित कोर्सेज में विधि प्रथम वर्ष के लिए शामिल किए गए अपकृत्य विधि के विषय पर मेरे विचार प्रस्तुत कर रहा हूं। और ये एक तरह से इस टॉपिक के ऊपर एक इंट्रोडक्टरी क्लास है जिसके माध्यम से मैं, अ, टॉर्ट की मीनिंग, डेफिनेशन और nature के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और बेसिकली मैंने कोशिश की है कि पीपीटी के माध्यम से, अ, इस वीडियो में केवल वो चीज़ें एक्सपोज की जाएं जो कॉम्पिटिटिव क्लासेस के लिए इम्पोर्टेंट है। और इस वीडियो को मैंने यूपीएससी और, अ, इसके अलावा नेट सेट की जो एग्जामिनेशंस होती हैं उनको ध्यान में रखते हुए और ऐसे कुछ क्वेश्चंस को शामिल करते हुए इस वीडियो को बनाया है। देखिए, पहला पीपीटी जो है वो स्क्रीनशॉट के माध्यम से सभी स्टूडेंट्स ले सकते हैं और इसमें मैंने अपकृत्य विधि के आधार के बारे में डिस्कशन किया है। और देखिए, आपके सामने सबसे पहले जो सेंटेंस लिखा हुआ है इसमें उन आधारों की चर्चा की गई है जिन पर हमने वर्तमान में मौजूद अपकृत्य विधि या लॉ ऑफ टॉर्ट को डेवलप किया है। तो देखिए, इसमें भारतीय अपकृत्य विधि का मूल आधार इंग्लिश अपकृत्य विधि है, जिसे प्रिवी काउंसिल तथा भारतीय न्यायालयों द्वारा दिए गए निर्णयों द्वारा संवर्धित किया गया है। जैसा कि हम जानते हैं कि अपकृत्य विधि में ऐसे सिविल अपकारों का अध्ययन किया जाता है जिसमें संविदा भंग व न्यास भंग शामिल नहीं है। अपकृत्य विधि प्रारंभिक काल में यूबी रेमेडियम आईबी जस मीन्स जहां उपचार है वहां अधिकार है सूत्र पर आधारित थी, परंतु आधुनिक काल में ये विधि यूबी जस आईबी रेमेडियम जहां अधिकार है वहां उपचार है नामक सूत्र पर आधारित है। देखिए, इस सेंटेंस में मैंने ब्रीफली लॉ ऑफ टॉर्ट्स के जो डेवलपमेंट मार्च है उसको शामिल करने की कोशिश की है। पहली बात यह कि लॉ ऑफ टॉर्ट एक अनकोडिफाइड लॉ है और दूसरी बात यह कि इसके संबंध में भारत में कुछ ही चैप्टर्स को यदि हम छोड़ दें तो किसी प्रकार का कोडिफिकेशन हमें लॉ में नहीं मिलेगा। और बेसिकली ये जो सब्जेक्ट है वो आज भी इंग्लिश विधि के द्वारा जनरेट किए गए उन ग्राउंड्स पर आधारित है और अंग्रेजी विधि के साथ साथ स्वतंत्र भारत की वर्तमान न्यायालयी श्रृंखला से पहले ब्रिटिश कॉमन लॉ के अंडर प्रिवी काउंसिल जैसे न्यायिक निकायों ने जो निर्णय दिए वो तथा स्वतंत्रता के बाद में भारत के विभिन्न उच्च न्यायालयों तथा उच्चतम न्यायालय द्वारा जो जजमेंट्स दिए गए हैं उन पर वर्तमान में ये विधि जो है वो स्टैंड करती है। दूसरी बात यह है कि देखो, किसी भी सब्जेक्ट का जो हिस्टोरिकल मार्च होता है वो अपने आप में किसी न किसी आधार पर टिका हुआ होता है, या यूं कहें कि कोई भी सब्जेक्ट जो है वो शून्य में डेवलप नहीं होता है और वक्त के साथ उसके ग्राउंड्स या जो आधार हैं वो चेंज होते जाते हैं। ठीक ऐसा ही अपकृत्य विधि के साथ भी हुआ है। जैसा कि इस सेंटेंस में मैंने आपके सामने बताया है कि अपकृत्य विधि क्या है, तो पहली बात तो ये देखो, अपकृत्य विधि में हम सिविल अपकारों को शामिल करते हैं। कहने का मतलब ये है कि क्राइम के जो मुद्दे हैं वो हम टॉर्ट में डिस्कस नहीं करते हैं, लेकिन ऐसी कोई hard and fast dividing line नहीं है, क्योंकि कुछ बातें ऐसी भी है जैसे हमला है, प्रहार है, मानहानि है, ऐसे मुद्दे हैं जिन्हें हम लॉ ऑफ टॉर्ट में भी डिस्कस करते हैं और लॉ ऑफ क्राइम में भी डिस्कस करते हैं। फिर भी सामान्यतया हम ये मानकर चलते हैं कि अपकृत्य विधि में हम बेसिकली सिविल अपकारों को शामिल करते हैं। दूसरी बात देखिए, इन सिविल अपकारों को भी हम 100% अपकृत्य विधि में शामिल नहीं करते हैं। जैसे इसमें मुख्य दो उदाहरण आपके सामने मौजूद हैं, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट संविदा भंग और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट न्यास भंग। ये दो लॉ जो है वो अपने यहाँ कोडिफाइड हैं और अलग से विधि में अपना स्थान रखते हैं। इसलिए अपकृत्य की मूल डेफिनेशन जो है वो हम इस प्रकार देते हैं कि अपकृत्य विधि में ऐसे सिविल अपकारों का अध्ययन किया जाता है जिनमें संविदा भंग और न्यास भंग शामिल नहीं है। कहने का मतलब संविदा भंग और न्यास भंग सिविल अपकार हैं, इसके बावजूद भी ये सब्जेक्ट ऑफ टॉर्ट नहीं माने जाते हैं या मैटर ऑफ टॉर्ट इनको हम नहीं मानते हैं। तो ये एक कॉमन मीनिंग देने वाली या विचारकों ने जो बातें बताई हैं उनका जो निष्कर्ष है वो इस सेंटेंस में एक सामान्य अर्थ के रूप में यहाँ हम इस प्रकार देख सकते हैं। उसके बाद में जैसे मैंने आपको बताया कि हर सब्जेक्ट का टाइम के साथ अपना स्टडी का एक ग्राउंड होता है। तो जब इनिशियली स्टेज पर हमने लॉ ऑफ टॉर्ट्स को अध्ययन करना शुरू किया था, उस समय लॉ ऑफ टॉर्ट्स को हमने यूबी रेमेडियम आईबी जस मीन्स जहां उपचार है वहां अधिकार है नामक सूत्र पर आधारित किया था। अगर लॉ में कहीं रेमेडी नहीं है तो वहां किसी प्रकार का अधिकार नहीं माना जाता है। ये अपकृत्य विधि का प्राचीनतम आधार माना जाता है या इस सूत्र पर प्राचीन अपकृत्य विधि को आधारित माना जाता है। लेकिन अब स्थिति जो है वो बिल्कुल इससे रिवर्स हो गई है, जस्ट इससे उल्टी हो गई है। और आज की डेट में देखो हम लॉ ऑफ टॉर्ट को जिस लैटिन मैगजीन पर या जिस विधि के सूत्र पर आधारित मानते हैं उसको हम यूबी जस आईबी रेमेडियम कहते हैं। कहने का मतलब जहां अधिकार है वहीं उपचार है। अगर हमारा किसी प्रकार का कोई राइट नहीं बनता है तो उस सिचुएशन में हमारे लिए किसी प्रकार की कोई रेमेडी भी नहीं बनती है। ये आज की अपकृत्य विधि का आधार है। तो कहने का मतलब ये है कि यदि हम अपकृत्य विधि के अधीन किसी प्रकार की रेमेडी चाहते हैं या अपकृत्य विधि के अधीन किसी प्रकार का रिलीफ चाहते हैं तो ये रिलीफ या रेमेडी हमें वहीं उपलब्ध होगी जहां हमारे किसी अधिकार का हनन हुआ है। यदि किसी मुद्दे पर हमारा अधिकार नहीं बनता है, ऐसी सिचुएशन में भले ही वास्तविक रूप से हमें कितना ही बड़ा नुकसान क्यों न हुआ हो, हमें विधि या अपकृत्य विधि में किसी प्रकार की रेमेडी नहीं मिलेगी। ये इसका कॉमन इंट्रोडक्शन है। यहाँ खास चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कॉम्पिटेटिव क्लासेस के लिए ये पूछा जा सकता है कि अपकृत्य विधि में किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, तो अपकृत्य विधि में सामान्यतया सिविल अपकारों का अध्ययन करते हैं। लेकिन ध्यान रखना, केवल सिविल अपकारों का अध्ययन भी नहीं करते हैं, कुछ आपराधिक अपकार हैं उनका भी अध्ययन करते हैं, जैसे हमला है, प्रहार है, मानहानि है, आपराधिक षड्यंत्र है, ऐसी चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम क्राइम में भी स्टडी करते हैं और उन चीज़ों को अपन अपकृत्य में भी अध्ययन करते हैं। लेकिन बेसिकली अपन सिविल अपकारों की स्टडी लॉ ऑफ टॉर्ट में करते हैं। दूसरी बात यह कि लॉ ऑफ टॉर्ट में सभी सिविल अपकारों का या सिविल रॉन्ग्स का अध्ययन भी नहीं करते हैं। जैसे इसके जो मेजर एक्सेप्शन है वो मैंने आपके सामने रखे कि breach of contract and breach of trust जो है वो सिविल अपकार होते हुए भी अपकृत्य विधि का मुद्दा नहीं माने जाते हैं, या यूं कह सकते हैं कि इनकी स्टडी बेसिकली अपन लॉ ऑफ टॉर्ट में नहीं करते हैं। तो यहाँ ये कुछ चीज़ें मैंने ब्रीफली अपकृत्य विधि की nature या इसकी स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया। दूसरा सवाल जैसे मैंने आपको बताया कि अपकृत्य विधि आरंभ में किस सूत्र पर या विधि के किस सूत्र पर आधारित थी या किस लैटिन मैगजीन पर आधारित थी, then इसका उत्तर ये बनेगा यूबी रेमेडियम आईबी जस, या यूँ कह सकते हैं कि जहाँ उपचार है वहाँ अधिकार है। ये अपकृत्य विधि का इनिशियल आधार है, या यूँ कह सकते हैं कि आरंभ में अपकृत्य विधि इस सूत्र पर आधारित थी। दूसरी बात, जैसे मॉडर्न लॉ ऑफ tort को अपन जिस लैटिन मैगजीन पर डिपेंड मानते हैं उसे हम कहते हैं यूबी जस आईबी रेमेडियम, मीन्स जहाँ अधिकार है वहाँ उपचार है। यदि अधिकार है तो ही लॉ ऑफ tort में हमारे लिए रेमेडी है, और अगर कहीं हमारे लिए कोई राइट की स्थिति नहीं बनती है तो उस सिचुएशन में हमारे लिए लॉ ऑफ tort में किसी प्रकार की रेमेडी नहीं बनती है। ये कॉमन इंट्रोडक्शन के ऊपर मैंने एक सेंटेंस आपको बताया है। अब इससे संबंधित कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस में जो प्रश्न या क्वेश्चन की स्थिति हमारे सामने बनती है वो देखिए, मैं आपको बताता हूं कि पहला प्रश्न देखिए, भारत में अपकृत्य विधि का आधार है। देखो आया हुआ सवाल है कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस में, भारत में अपकृत्य विधि का आधार है या base of law of tort in India. पहला ऑप्शन इसमें दिया है इंग्लिश कॉमन लॉ, दूसरा ऑप्शन दिया है न्यायिक निर्णय, और तीसरा ऑप्शन है उपयुक्त दोनों, और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो देखिए इंग्लिश कॉमन लॉ और जजमेंट्स में पहले प्रिवी काउंसिल के जजमेंट्स और उसके बाद में हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट के जो जजमेंट्स हैं वो सारे के सारे अपकृत्य विधि को डेवलप करने में अपना योगदान देते हैं। Then इस प्रश्न का उत्तर देखो, इस मेरी स्लाइड में जो आंसर है वो कुछ बोल्ड किए हुए हैं तो वो आराम से दिख जाएँगे। तो यहाँ अपकृत्य विधि के बेसिकली दो आधार, कॉमन लॉ और न्यायिक निर्णय या जुडिशियल जजमेंट्स जो है वो इसका आधार है। दूसरा इसमें देखिए <clears throat> यूबी रेमेडियम आईबी जस सूत्र से तात्पर्य है। तो यहाँ इसमें पहला विकल्प देखिए, अधिकार एवं उपचार परस्पर दो भिन्न चीजें हैं। दूसरा ऑप्शन है जहाँ उपचार है वहाँ अधिकार है। तीसरा ऑप्शन है अधिकार एवं उपचार सम्मान है। चौथा ऑप्शन है अधिकार एवं उपचार न्याय के दो अंश हैं। तो यहाँ देखिए ये यूबी रेमेडियम आईबी जस वो लैटिन मैगजीम है जिसको इनिशियली या आरंभिक स्तर पर हमने अपकृत्य विधि का आधार बनाया था। और आरंभिक अपकृत्य विधि में जो बात थी वो थी कि जहाँ उपचार है वहाँ अधिकार है। ये महत्वपूर्ण बात जो है अपकृत्य विधि का आधार मानी जाती थी। इसलिए इस प्रश्न का जो आंसर है या इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो बनता है option number two. Option number two में मैंने बताया कि जहाँ उपचार है वहाँ अधिकार है, ठीक है। Then अगला जो प्रश्न अपने सामने मौजूद है वो है <clears throat> यूबी जस आईबी रेमेडियम सूत्र से तात्पर्य है। तो इसमें पहला ऑप्शन देखिए, प्रत्येक विधि में उपचार के लिए उपबंध होते हैं। दूसरा ऑप्शन है कोई ऐसा दोष नहीं है जिसका उपचार न हो।
यदि कोई विधि बनाई जाती है तो उसमें उपचार रखा जाए। एंड फाइनल ऑप्शन है, प्रत्येक उपचार का आधार ये होता है कि किसी व्यक्ति को कोई क्षति हुई है। तो आप इसमें देखिए, ये मॉडर्न लॉ ऑफ टॉर्ट का आधारभूत सूत्र है, जिसका मीनिंग मैंने आपको बताया था कि जहां अधिकार है वहां उपचार है। मतलब अधिकार है तो वहां ऐसा नहीं हो सकता कि वहां उपचार न हो। जहां राइट है डेफिनेट उसके लिए रेमेडी है। तो यहां कोई ऐसा दोष नहीं जिसका उपचार न हो। या जैसे मैंने इसका ऊपर मीनिंग बताया कि जहां अधिकार है वहां उपचार है, बात एक ही है। तो कहने का मतलब है कि इस प्रश्न का उत्तर जो है वो ये बनेगा कि ऐसा कोई दोष नहीं हो सकता जिसका उपचार न हो। इसके बाद में अगली जो स्थिति अपन डिस्कस करेंगे वो है देखो वर्बल मीनिंग ऑफ टॉर्ट। यहां इस संबंध में मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूं। देखिए, जहां अपन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए मीनिंग की चर्चा करते हैं तो वहां दो महत्वपूर्ण बातें ध्यान रखने वाली होती हैं। पहली बात यह है कि किसी भी वर्ड का मीनिंग और verbal meaning, these are two things. देखो, किसी भी वर्ड का जो वर्बल मीनिंग होता है वो उस स्थिति को या उस मीनिंग को दर्शाता है जब पहली बार उस वर्ड को हमने एनसाइक्लोपीडिया या डिक्शनरी में लॉन्च किया था। और प्रत्येक शब्द के मीनिंग की अपनी एक विकास यात्रा होती है, दुनिया में स्थिर कुछ नहीं है, हर चीज का मीनिंग बदलता रहता है। तो देखो, किसी भी वर्ड का वर्बल मीनिंग जो है वो उसकी एनसाइक्लोपीडियल या शब्दकोशीय स्थिति को बताता है, या जिस समय पहली बार उस वर्ड को हमने डिक्शनरी में लॉन्च किया था उस समय उसका मीनिंग क्या लिया जाता था, ये मुद्दा होता है वर्बल मीनिंग का। और मीनिंग की बात जो होती है उसमें हम उस समरी को या उस सार को ग्रहण करते हैं जो आज तक हमने अध्ययन किया। कहने का मतलब विभिन्न विचारकों ने अपनी अपनी definitions दिए और उन सब का कॉमन कंक्लूजन या निष्कर्ष जो है वो हमारे सामने क्या आता है, उसे हम ब्रीफली क्या कहते हैं, मीनिंग कहते हैं। तो देखो, किसी भी टॉपिक पर या किसी भी वर्ड के ऊपर मीनिंग और वर्बल मीनिंग का जवाब जो है वो एक नहीं होता है। तो यहाँ सबसे पहले हम जैसे अभी अपन मीनिंग की बात कर रहे थे लॉ ऑफ टॉर्ट में, तो मैंने आपको बताया कि लॉ ऑफ टॉर्ट का मीनिंग जो है वो होता है सिविल अपकार, और जिसमें क्या नहीं है, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट और ब्रीच ऑफ ट्रस्ट नहीं है। यहाँ अपन इस वर्ड की उत्पत्ति और इसके कुछ डायमेंस पर डायमेंशंस पर चर्चा करेंगे। तो यहाँ देखिए, बिल्कुल सिंपली मैंने एक सेंटेंस में इसके बारे में कुछ लिखा है, वो है टॉर्ट एक फ्रेंच शब्द है। तो पहली बात तो देखो, टॉर्ट शब्द जो हम यूज करते हैं वो किस भाषा का है, फ्रेंच भाषा का है। It is not related to English और not related to Latin. और फ्रेंच भाषा के इस शब्द का हिंदी अनुवाद अपकर्त्य है।
और इस टॉर्ट शब्द की जो एक्चुअल में उत्पत्ति हुई है वो लैटिन भाषा के टॉर्टम शब्द से हुई है। और लैटिन, देखो फ्रेंच का टॉर्ट, हिंदी का अपकृत्य और लैटिन का टॉर्टम, अंग्रेजी के रॉन्ग और रोमन के डेलिक्ट तथा संस्कृत के जिन शब्द का समानार्थी है। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो नीचे सवाल जो आ रहा है ये मैंने नेट के एक पेपर से नोट किया है और आप इसको देखेंगे वर्बल मीनिंग के संबंध में अपने से जो सवाल पूछा जा सकता है उसकी स्थिति आपके सामने है। देखिए ये ऊपर आपका नोट है और उसके बाद में सॉरी, ये देखिए निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। पहला है टॉर्ट। तो देखो अभी मैंने आपको बताया कि टॉर्ट फ्रेंच भाषा का शब्द है, तो यहाँ मल्टीपल मैचिंग स्थिति है। ये टॉर्ट शब्द जो है वो फ्रेंच भाषा का शब्द है। दूसरी बात, टॉर्टम शब्द जो है वो लैटिन भाषा का शब्द है। तीसरी बात, रॉन्ग शब्द जो है वो अंग्रेजी भाषा का शब्द है। जिन शब्द जो है वो संस्कृत भाषा का है और डेलिक्ट शब्द जो है वो रोमन भाषा का है। तो इस प्रकार देखिए इस प्रश्न का उत्तर जो हमारे लिए बनता है वो बी बनता है। देखिए ए की मैचिंग चार से है, बी की मैचिंग पाँच से है, सी की मैचिंग दो से है, डी की मैचिंग एक से है और ई की मैचिंग तीन से है। इस प्रकार ये प्रश्न जो है वो नेट में डिस्कस किया जा चुका है, इसलिए ये चीज़ अपने को इस हिसाब से, जैसे मैंने एक ही सेंटेंस में इसकी जो समरी है वर्बल मीनिंग की वो आपको बताई है, और उस समरी के हिसाब से एग्जाम में जो क्वेश्चन क्रिएट किया जाता है उसका फॉर्मेट या उसकी फॉर्म जो है वो आप लोगों के सामने पेश की गई है। इसके अलावा जैसे बिल्कुल ये आरएस प्रीलिम्स का सवाल जो है वो मैंने उठाया है, वो देखिए टॉर्ट शब्द की उत्पत्ति। तो टॉर्ट शब्द की उत्पत्ति जो है वो अभी मैंने आपको बताया कि टॉर्ट जो है वो फ्रेंच लैंग्वेज का शब्द है और टॉर्ट शब्द जो है वो लैटिन भाषा के टॉर्टम शब्द से बना हुआ है। तो ये देखिए इस प्रश्न का उत्तर हमारे लिए जो बनता है वो ये है। टॉर्ट शब्द की उत्पत्ति जो है वो किस भाषा से हुई है? लैटिन भाषा से। और लैटिन भाषा के किस शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है? Then इसका उत्तर बनेगा टॉर्टम। ठीक है, थैंक यू. नेक्स्ट जो बात है, अब अपन बात करते हैं, देखो मीनिंग ऑफ टॉर्ट। इस मामले में मैंने आपको बताया था कि शब्दकोश के किसी भी शब्द के अर्थ की अपनी एक यात्रा होती है और ऐसा ही टॉर्ट शब्द के साथ भी हुआ है। आरंभ में टॉर्ट शब्द सभी प्रकार के दोषों के लिए प्रयुक्त किया जाता था, लेकिन समय के साथ इसे विशिष्ट प्रकार के दोषों के साथ प्रयुक्त किया जाने लगा, जिसमें दोष के साथ कार्यवाही के भाव को भी स्थान मिला, जिसके लिए ब्रिटिश न्यायालयों में सामान्य विधि के अंतर्गत उपचार की व्यवस्था थी। अपकृत्य शब्द का अर्थ टेढ़ा मेढ़ा या तोड़ा मरोड़ा गया, वक्र या अनुचित कार्य से लिया जाता है। अर्थात अपकृत्य में कोई ऐसा कार्य अभिप्रेत है जो विधि रिजु न होकर वक्रित या विधि विरुद्ध है। ये देखिए, यहाँ अभी तक मैंने आपको जो चीज बताई है वो आ, मैंने आपको ये बताया कि जब लॉ ऑफ टॉर्ट की स्टडी शुरू हुई थी उस समय ऐसा माना जाता था कि सभी प्रकार के अपकार जो है वो टॉर्ट में काउंट होते थे, चाहे वो सिविल रॉन्ग हो चाहे क्रिमिनल रॉन्ग हो, सभी किसका मुद्दा होते थे, टॉर्ट का सब्जेक्ट होते थे या टॉर्ट का मुद्दा होते थे। लेकिन समय के साथ साथ धीरे धीरे हमने इसमें केवल सिविल रॉन्ग शामिल किए और अब धीरे धीरे हम सिविल रॉन्ग में से भी बहुत सारे मुद्दे या टाइटल या शीर्षक ऐसे हैं जिनको अपन लॉ ऑफ टॉर्ट से अलग कर रहे हैं, अलग लॉ का रूप दे रहे हैं। धीरे धीरे यूं कह सकते हैं कि टॉर्ट के अनेक मुद्दे ऐसे हैं उनको अपन कोडिफाइड लॉ का रूप दे रहे हैं, ठीक है। और आज की डेट में देखो यहाँ मेन चीज जो अपने को ध्यान में रखनी है, तो पहली बात तो देखो टॉर्ट में केवल सिविल अपकार ही शामिल नहीं है, अपकृत्य अपकृत्यात्मक दायित्व के लिए जो कार्यवाही है एक्शन इन टॉर्ट को भी स्थान दिया गया है। दूसरी बात, अभी अपन मीनिंग की बात कर रहे थे, तो ये देखो इसका मीनिंग जो है वो टेढ़ा मेढ़ा या तोड़ा मरोड़ा गया या वक्र या अनुचित कार्य से लिया जाता है, या यूं कह सकते हैं कि ऐसा कार्य जो विधि रिजु नहीं होकर विधि की दृष्टि में वक्रित या विधि के विरुद्ध है, ऐसे समस्त कार्यों को हम लॉ ऑफ टॉर्ट में काउंट कर सकते हैं। यहां देखिए एक सवाल जो इस संबंध में आपके लिए बनता है, वो सवाल का फॉर्मेट आपके सामने है। देखो लैंग्वेज इन क्वेश्चंस की चेंज की जा सकती है। ये देखिए आप, अपकृत्य का अर्थ जिससे लिया जाता है, तो इसमें पहला है वक्रित कार्य से, दूसरा ऑप्शन है टेढ़े मेढ़े या तोड़े मरोड़े गए कार्य से, और तीसरा है अनुचित कार्य से और उपयुक्त सभी से। अब देखो यहाँ किसी प्रश्न में ये ऑप्शन मिल जाता है सही अल्टरनेट के रूप में, किसी में ये मिल जाता है, किसी में ये मिल जाता है। कुल मिलाकर हम यहाँ ये कह सकते हैं कि अपकृत्य का मीनिंग विधि के संबंध में वक्रित, टेढ़े मेढ़े, तोड़े मरोड़े गए या अनुचित कार्य से हम अपकृत्य का मीनिंग लेते हैं। ये चीज आपको इसके मीनिंग पर ध्यान <clears throat> में रखनी है। अब अपन अगली जो चीज डिस्कस करना चाहते हैं वो देखो महत्वपूर्ण होती है और इससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं। देखो, किसी भी सब्जेक्ट को अपन एक क्लासिकल सब्जेक्ट या शास्त्रीय सब्जेक्ट का रूप देते हैं या एक साइंटिफिक सब्जेक्ट का रूप देते हैं, तो वहां महत्वपूर्ण योगदान जो होता है वो उस सब्जेक्ट पर काम करने वाले थिंकर्स का होता है। और हर सब्जेक्ट पर काम करने वाले थिंकर्स में कुछ थिंकर ऐसे होते हैं जो एक बात के समर्थक होते हैं, कुछ थिंकर्स ऐसे होते हैं जो दूसरी बात के समर्थक होते हैं, कुछ थिंकर्स तीसरी बात के समर्थक होते हैं। तो इस प्रकार जो एक जैसे मत के अनुयायियों का ग्रुप है उसको हम विचारधारा स्कूल या विचारधारा स्कूल या अपन संप्रदाय कह सकते हैं, पंथ कह सकते हैं उस सब्जेक्ट के ऊपर। तो यहाँ देखो, जब किसी सब्जेक्ट को हम साइंटिफिक रूप देते हैं तो इस सिलसिले में विचारकों द्वारा प्रतिपादित किए गए सिद्धांत जो हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। तो लॉ ऑफ टॉर्ट को डेवलप करने में थिंकर्स का जो योगदान हुआ है या जिन सिद्धांतों का महत्वपूर्ण योगदान मानते हैं उन्हें बेसिकली हम दो भागों में बांटकर अध्ययन करेंगे। तो यहाँ ये थ्योरीज अपन स्टडी करना शुरू करें या इनके ऊपर अपन डिस्कशन करना शुरू करें, इससे पहले मैं एक बात और बता दूं कि जब अपन लॉ ऑफ टॉर्ट को अध्ययन करते हैं तो लॉ ऑफ टॉर्ट ये विधि है या अपकृत्य विधि है या अपकृत्यों की विधि है। कहने का मतलब टॉर्ट को अपन सिंगल सिंगुलर या एक वचन में माने या बहुवचन में माने, ये इन दोनों विचारधाराओं या दो प्रकार के सिद्धांत जो अपन पढ़ेंगे उनका मूल मुद्दा है। तो यहाँ देखिए, जब अपन टॉर्ट की बुक को देखते हैं तो उस पुस्तक के अंदर अपने को अलग अलग चैप्टर मिलेंगे, जैसे आपराधिक षड्यंत्र है, मानहानि है, उपताप है या स्टेट लाइबिलिटी है, ऐसे कई चीज़ें अपने को उस टॉपिक में मिलेंगी। और यहाँ महत्वपूर्ण बात जो पहले अपन डिस्कस कर रहे हैं इन स्पेसिफिक टाइटल्स से पहले, वो ये है कि देखो अपकृत्य विधि या अपकृत्यों की विधि, इस संबंध में दो मत प्रचलित है कि टॉर्ट का जो अपन अध्ययन करते हैं ये लॉ ऑफ टॉर्ट है या लॉ ऑफ टॉर्ट्स है। मतलब टॉर्ट जो है वो अपकृत्य विधि है या अपकृत्यों की विधि। तो देखिए, अपकृत्य विधि लॉ ऑफ टॉर्ट है या अपकृत्यों की विधि लॉ ऑफ टॉर्ट्स, इस संबंध में दो विचारधाराएं प्रचलित हैं और इन दोनों विचारधाराओं को अपन पहले डिस्कस करेंगे। पहली विचारधारा देखिए, इसको मैं रीड आउट कर रहा हूं। पहला सिद्धांत जो है वो अपकृत्य विधि के इस प्रथम सिद्धांत के अनुसार अपकृत्य अपकृत्य विधि है, जिसका उल्लेख विधि शास्त्री विनफील्ड ने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ टॉर्ट में किया है।
तथा इसका समर्थन फ्रेडरिक पोलक ने किया है। इस सिद्धांत के अनुसार बिना किसी विधिक औचित्य के प्रत्येक अनुचित कृत्य जिससे किसी व्यक्ति को क्षति पहुंचती है अपकृत्य है। अर्थात प्रत्येक कार्य जो किसी व्यक्ति के विधिक अधिकार का अतिलंघन करता है अपकृत्य है, यदि उस कार्य के लिए वह व्यक्ति विधि द्वारा प्राधिकृत या सशक्त न किया गया हो। विनफील्ड का मानना है कि यदि एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को कोई क्षति पहुंचाता है तो उसके विरुद्ध अपकृत्य के लिए वाद संस्थित किया जा सकता है, भले ही ऐसा अपकार हमला, संप्रहार, छल, अपवचन जैसा विशेष शीर्षक धारण करता हो अथवा उसका कोई विशेष नाम भले ही ना हो। देखो, ए, अपनी पुस्तक लॉ ऑफ टॉर्ट, देखो पहला सवाल तो यही होता है ऑब्जेक्टिव टाइप पैटर्न में कि विनफील्ड की पुस्तक का नाम क्या है या लॉ ऑफ टॉर्ट के राइटर कौन है, विनफील्ड है। या फिर अपकृत्य विधि से संबंधित जो प्रथम सिद्धांत है उसके सिद्धांतकार, प्रतिपादक या प्रणेता कौन है, तो इसका उत्तर बनेगा विनफील्ड। तो विनफील्ड ने ये पहला सिद्धांत प्रतिपादित किया है और उसने लॉ ऑफ टॉर्ट नामक जो पुस्तक लिखी है उसमें अपकृत्य को एक वचन में एक्सेप्ट किया है, सिंगुलर में एक्सेप्ट किया है। और इस बात का जो समर्थन है वो प्रसिद्ध विधि शास्त्री फ्रेडरिक पोलक ने भी किया है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो यहां देखिए, इस सिद्धांत में या अपकृत्य को एक वचन में स्वीकार करते हुए विधि शास्त्री विनफील्ड ने जो महत्वपूर्ण बात कही गई कही है वो ये है कि यदि हम बिना किसी विधिक औचित्य के किसी कार्य को अंजाम देते हैं और उस कार्य से किसी व्यक्ति को क्षति होती है तो उसे हम लॉ ऑफ टॉर्ट में या अपकृत्य में शामिल करेंगे, भले ही उसका कोई पर्टिकुलर नाम है या नहीं। जैसे अभी मैंने आपको बताया कि स्टेट लाइबिलिटी है या आपराधिक षड्यंत्र है, मानहानि है या फिर उपेक्षा है, उपताप है, अतिचार है, ये जो टाइटल है ये कुछ सिविल रॉन्गफुल एक्टिविटीज के लिए हमने टॉर्ट में दे रखे हैं। अगर ऐसा कोई टाइटल किसी अपकार के लिए नहीं है तो भी उसे अपन लॉ ऑफ टॉर्ट में काउंट करेंगे। यदि उसके पीछे विधि का कोई औचित्य नहीं नहीं है या फिर यूं कह सकते हैं कि विधि ने किसी व्यक्ति को कोई ऐसा कार्य करने के लिए प्राधिकृत नहीं किया है जिससे किसी को नुकसानी होती है, तो उस प्रत्येक कार्य को हम लॉ ऑफ टॉर्ट का सब्जेक्ट मानेंगे या topic of law of subject मानेंगे। ये उन्होंने बताया है। तो दूसरी बात, या इसको सिंपली अपन ये कह सकते हैं कि हम किसी प्रकार का ऐसा सिविल अपकार को अंजाम दे रहे हैं जिसके लिए ए, कोई रीजनेबल कारण नहीं है या विधिक औचित्य नहीं है या विधि ने उस कार्य को करने के लिए प्रेरित सॉरी उस कार्य को करने के लिए हमें प्राधिकृत नहीं किया है और ऐसे अपनी एक्टिविटी या कार्य से किसी की नुकसानी होती है, तो ऐसी सिचुएशन में हम अपकृत्यात्मक दायित्व के अधीन आएंगे।
इसके लिए उस सिविल रॉन्गफुल एक्टिविटी के लिए या उस कार्य के लिए या एक्ट के लिए किसी विशेष टाइटल या शीर्षक का धारण करना ज़रूरी नहीं है। या यूँ कह सकते हैं कि किसी शीर्षक में भले ही उस एक्टिविटी को अपकृत्य के रूप में या टॉर्ट के रूप में डिक्लेयर किया गया है या नहीं किया गया है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये मान्यता किसकी है? विनफील्ड की। और इसी को समर्थन किसने किया है? फ्रेडरिक पोलक ने किया है। अब आते हैं अपन दूसरे सिद्धांत की बात करते हैं। तो देखो, दूसरे सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वो विधि शास्त्री सामंड ने किया है और इसके लिए उन्होंने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ़ टॉर्ट्स में बात की है। तो देखो, वो अपकृत्य विधि थी और ये अपकृत्यों की विधि, बहुवचन की बात कर रहा है। तो पहली बात, अपकृत्य विधि के द्वितीय सिद्धांत के प्रणेता या जो फाउंडर है वो कौन है? सामंड है। और उन्होंने जिस पुस्तक में इस सिद्धांत की चर्चा की है वो है लॉ ऑफ़ टॉर्ट्स। ठीक है, दूसरी बात देखिए, इसके जो समर्थक हैं वो जेंक्स और स्टैनली ब्रॉस हैं। इसके समर्थक जो है वो जेंक्स और स्टैनली ब्रॉस। जैसे ऊपर वाले में मैंने आपको बताया था कि सिद्धांतकार विनफील्ड है और उसका समर्थन जो है वो देखिए ऊपर मैंने आपको बताया है कि फ्रेडरिक पोलक ने उसका समर्थन किया है और इस सिद्धांत के प्रतिपादक जो है वो सामंड है। और सामंड के लॉ ऑफ़ टॉर्ट्स पुस्तक में जिस सिद्धांत को या टॉर्ट के जिस दूसरे सिद्धांत को let down किया गया है उसके समर्थक हैं जेंक्स और स्टैनली ब्रॉस। इस सिद्धांत का क्या मानना है? तो देखो, इस सिद्धांत की मान्यता यह है कि अपकृत्यों की संख्या निश्चित है। देखिए, बहुत बड़ी बात है। पहले वाले सिद्धांत में विनफील्ड ने यह बताया कि अगर हम किसी भी प्रकार का सिविल रॉन्गफुल एक्ट कर रहे हैं और उससे किसी का नुकसान है बिना किसी विधिक औचित्य के या कानून के बिना अथॉरिटी के हम किसी का नुकसान कर रहे हैं, तो वो हर एक एक्टिविटी जो है वो लॉ ऑफ़ टॉर्ट में आएगी, भले ही उसको हमने स्पेसिफिक या पर्टिकुलर किसी टाइटल में क्लासिफाई कर रखा है या नहीं कर रखा है। उसके विपरीत यहाँ देखिए, सामंड महोदय अपने इस सिद्धांत में ये कहते हैं कि अपकृत्यों की संख्या निश्चित है और अपकृत्यों की स्पेसिफिक टाइटल्स में हमने किसी रॉन्गफुल एक्टिविटी को अगर टॉर्ट डिक्लेयर कर रखा है तो ही उस संबंध में टॉर्टियस लाइबिलिटी जो है वो अपकृत्यकर्ता की बनती है, अदरवाइज नहीं बनती। कहने का मतलब है कि अपकृत्य में दावा करने के लिए सामंड के इस सिद्धांत के अनुसार ये जरूरी है कि वो अपकृत्य में डिक्लेयर किए गए या घोषित किए गए किसी न किसी शीर्षक में वो रॉन्गफुल एक्टिविटी आए। तो यहाँ ये एक बहुत बड़ा अंतर है। तो इस सिद्धांत को देखो, मैं बता रहा हूं, सामंड द्वारा प्रतिपादित इस सिद्धांत के अनुसार अपकृत्यों की संख्या निश्चित है जिसके परे अपकृत्यात्मक दायित्व उद्भूत नहीं होता। अपकृत्यों की विधि में दायित्व तभी उद्भूत होता है जब अपकार किसी भी एक या अन्य नामित अपकृत्यों के अंतर्गत आता है। सामंड के इस सिद्धांत को प्रोफेसर विनफील्ड ने कपोत खाने का सिद्धांत या पिजन होल थ्योरी का नाम दिया है। तो देखिए, ये बहुत बड़ा अंतर या अपन कंपैरिजन मान सकते हैं कि एक तरफ बिना विधिक औचित्य या बिना विधिक प्राधिकार के कोई भी सिविल रॉन्ग हम करते हैं और किसी का नुकसान होता है तो वो हर एक कार्य जो है वो अपकृत्य माना जाएगा, भले ही उसके लिए टॉर्ट में कोई विशेष शीर्षक या नाम हो या नहीं हो। जबकि यहाँ इधर सामंड महोदय दूसरे सिद्धांत में कहते हैं कि अपकृत्य में दायित्व तभी उत्पन्न होता है जब किसी रॉन्गफुल एक्टिविटी के लिए हमने उस रॉन्गफुल एक्टिविटी के लिए कोई अपकृत्यात्मक शीर्षक या नाम दे रखा है। यदि किसी कैटेगरी में या श्रेणी में वो नहीं आता है तो हम उसे अपकृत्य विधि का मुद्दा नहीं मानेंगे। और इसी बात का क्रिटिसिज्म जो है वो विनफील्ड ने अपनी पुस्तक में करते हुए कहा है कि ये पिजन हॉल थ्योरी है, कपोत खाने का सिद्धांत है। देखो, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण बात जो मैं आपको बता रहा हूं, यदि आपसे ये पूछा जाए कि पिजन हॉल थ्योरी जो है इसके प्रतिपादक या फाउंडर कौन है, या पिजन हॉल थ्योरी का संबंध किससे है, then इसका उत्तर होगा सामंड। लेकिन सामंड के अपकृत्य विधि संबंधी सिद्धांत को पिजन हॉल थ्योरी या कपोत खाने के सिद्धांत की संज्ञा किसने दी है, तो देखिए आपको इसका उत्तर देना पड़ेगा विनफील्ड। सीधी सी बात यह है कि देखो, फाउंडर अलग चीज हो सकती है और उस कार्य को नाम या कोई स्पेसिफिक नाम है वो दूसरों के द्वारा दिया जा सकता है। ये ठीक ऐसा ही मुद्दा है जैसे संतान माता पिता की होती है और उसका नामकरण पंडित भी करते हैं। तो यहाँ पिजन होल थ्योरी के फाउंडर जो है वो सामंड है, लेकिन सामंड के सिद्धांत या मत को पिजन होल थ्योरी नाम जो दिया है वो किसने दिया है, वो विनफील्ड महोदय ने दिया है। ये मैंने आपको दो सिद्धांत इसके संबंध में बताए हैं। अब देखिए, कुछ चीजें मैं इस मामले में आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा <clears throat> question format में। तो ये क्वेश्चन नंबर सात देखिए, इस मुद्दे से संबंधित, निम्न में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया कि ये अपकृत्य की विधि है न कि अपकृत्यों की विधि। तो देखिए, मैंने आपको बताया सिंगुलर या एक वचन में या लॉ ऑफ टॉर्ट के रूप में इसे जो स्वीकार किया है वो विनफील्ड महोदय ने किया, ये इसका उत्तर आ गया। सामान्य ने इसको लॉ ऑफ टॉर्ट के रूप में या अपकृत्य विधि के रूप में स्वीकार न करके लॉ ऑफ टॉर्ट्स या अपकृत्यों की विधि के रूप में स्वीकार किया है। दूसरा देखिए सवाल, कपोत खाने का सिद्धांत या पिजन हॉल थ्योरी निम्न में से किससे संबंधित है? तो देखो इसके फाउंडर हैं सामंड महोदय। यदि इसी प्रश्न को हम यूं कर देते हैं कि कपोत खाने का सिद्धांत या पिजन हॉल थ्योरी जो संज्ञा है वो किसके द्वारा let down की गई है या दी गई है, then इसका उत्तर क्या बन जाता, then इसका उत्तर विनफील्ड बन जाता, क्योंकि सामंड के इस सिद्धांत को ये जो शीर्षक या उपनाम जो है वो किसने दिया है, वो विनफील्ड महोदय ने दिया है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे इसमें, जिस प्रकार अपराध विधि में ऐसे अनेक नियम सम्मिलित हैं जो विशिष्ट अपराधों की स्थापना करते हैं, उसी प्रकार अपकृत्यों की विधि में ऐसे अनेक नियम सम्मिलित हैं जो विशिष्ट क्षतियों की स्थापना करते हैं। उपरोक्त कथन निम्न में से किस विधि शास्त्री का है? तो यहाँ देखो, जब कोटेशन की बात की जाती है तो मैं आपको बता दूँ कि कोटेशन अक्सर से एग्जामिनेशंस में आया ये जरूरी नहीं है। और कई बार क्या होता है कि किसी विचारक ने अपने बात को समझाने के लिए बड़े कोटेशन का सहारा लिया है, लेकिन पेपर सेटर जो है वो उसका ब्रीफ संक्षिप्त रूप भी उसमें दे सकता है। तो यहाँ जैसे सीधी सी बात है कि इस प्रश्न की भाषा से आपको सीधा समझ में आ रहा है कि ये ऊपर जो लॉ ऑफ टॉर्ट और लॉ ऑफ टॉर्ट शब्द मैंने आपको बताया है, तो प्लूरल में या बहुवचन में जो भाषा जिस सिद्धांत में रखी गई है वो सिद्धांत सामंड का है। तो देखिए, जिस प्रकार अपराध विधि में ऐसे अनेक नियम सम्मिलित रहते हैं, जैसे चोरी है, डकैती है, लूट है, हत्या है या मानववध है, ऐसे अनेक आपराधिक अपराधों की श्रेणियाँ, उसी प्रकार से सामंड ये कहते हैं कि अपकृत्य विधि में भी अनेक अपकृत्यों की श्रेणियाँ या शीर्षक शामिल होते हैं। उसी बात को कन्वर्ट करके इसमें लिखा गया है। Then इसका उत्तर क्या आया? इसका उत्तर बन गया सामंड। इस प्रश्न का उत्तर बन गया सामंड। ठीक है, ये जो बात है मैंने आपको और बताई है। नेक्स्ट जो चीज अपन डिस्कस करेंगे वो है, अब देखिए कुछ विचारकों के बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो इस संबंध में देखिए मैं जो आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं वो आप देखिए सामंड या विचारकों की डेफिनेशंस में सबसे पहले अपन सामंड की डेफिनेशन को डिस्कस कर रहे हैं। सामंड की डेफिनेशंस की डेफिनेशन की जो समरी है वो आपके सामने है। देखिए आप, अपकृत्य एक सिविल दोष है जिसके लिए उपचार कॉमन लॉ के अंतर्गत अनिर्धारित क्षतिपूर्ति की कार्यवाही। ये देखिए अनलिक्विडेटेड कंपनसेटरी एक्शन, अनिर्धारित क्षतिपूर्ति की कार्यवाही है और जो संविदा भंग, न्यास भंग तथा अन्य किसी प्रकार की साम्यपूर्ण बाध्यताओं से भिन्न है। तो देखो सामंड टॉर्ट को सिविल रॉन्ग मानता है, इसका उपचार कॉमन लॉ में, ये थोड़ी सी मिस्टेक है, ए, मैं आएगा कॉमन लॉ के अंतर्गत अनिर्धारित क्षतिपूर्ति की कार्यवाही है और इसमें संविदा भंग, न्यास भंग और अन्य प्रकार की साम्यपूर्ण बाध्यताएं शामिल नहीं है। तो यहाँ देखिए कई बार क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में किसी डेफिनेशन को अक्सर से डिस्कस न करके उसके एलिमेंट्स को ट्रेस करके ऑप्शंस में रखा जा सकता है और उसमें ये पूछ सकते हैं कि निम्न में से कौन सी बात एक्स वाई जेड थिंकर के अकॉर्डिंग है, सही है या सही नहीं है। तो यहाँ अपन सामंड की डेफिनेशन का यदि एनालिसिस करें तो इसमें देखो इस परिभाषा के जो एलिमेंट्स हमारे सामने हैं वो देखो आपके सामने दिख रहे हैं। पहला जो विशेषता या फीचर है इस डेफिनेशन का, अपकृत्य के लिए उपचार अनिर्धारित नुकसान है अनलिक्विडेटेड डैमेज की कार्रवाई है। अनिर्धारित नुकसानी का मतलब है कि एक ऐसा सिविल दोष है जिसकी जो नुकसानी है उसको हम पहले से निर्धारित नहीं कर सकते। जैसे अपन कॉन्ट्रैक्ट लॉ में पढ़ते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट में डैमेज या नुकसानी का जो जिक्र है या उसका अमाउंट जो है वो पहले निर्धारित किया जा सकता है, लेकिन टॉर्ट में ऐसा नहीं किया जा सकता। और इस बात को स्पेसिफिक या स्पेशली कौन स्वीकार करता है? सामंड महोदय कहते हैं कि ये अनलिक्विडेटेड डैमेज की कार्रवाई का आधार पैदा करता है। दूसरा आप इसमें देखो, अनिर्धारित नुकसानी उसे कहते हैं जिसमें प्रतिकर की राशि पूर्व निश्चित नहीं होती बल्कि न्यायालय के विवेक पर निर्भर होती है, और जहां प्रतिकर की राशि पूर्व निश्चित होती है उसे परिनिर्धारित नुकसानी कहते हैं। तो यहां देखिए, अपन ये कह सकते हैं कि सामंड जो है वो अपनी डेफिनेशन में अपकृत्य को एक सिविल दोष मानते हैं। दूसरी बात, इसकी जो रेमेडी है वो कॉमन लॉ पर आधारित है, और कॉमन लॉ में अपकृत्य जैसे सिविल रॉन्गफुल कार्य के लिए जो रेमेडी है वो अनलिक्विडेटेड डैमेज की कार्रवाई या अनिर्धारित नुकसानी की कार्रवाई है। तो देखो, लॉ ऑफ टॉर्ट में जो नुकसान की कार्रवाई होती है वो अप्रिनिर्धारित नुकसानी के लिए होती है जिसे पहले से डिसाइड नहीं किया गया है। अब इसमें एक प्रश्न की अपन चर्चा करेंगे। ये प्रश्न देखिए आपके सामने आ रहा है, दसवां प्रश्न इस चैप्टर में मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। वो देखिए प्रश्न है, अपकृत्य एक सिविल दोष है जिसके लिए उपचार कॉमन लॉ के अंतर्गत अनिर्धारित क्षतिपूर्ति की कार्रवाई है और जो संविदा भंग, न्यास भंग तथा किसी अन्य प्रकार की साम्यपूर्ण बाध्यताओं से भिन्न होता है। अपकृत्य की उपरोक्त परिभाषा किसने दी है? तो देखिए बिल्कुल ये सिविल सर्विसेज में और नेट सेट जैसी परीक्षाओं में काफी बार इस क्वेश्चन को डिस्कस किया जा चुका है, और जिस डेफिनेशन की अभी ऊपर अपन बात कर रहे थे वो डेफिनेशन अक्सर से ऐसी की ऐसी है। तो ये डेफिनेशन जो है वो हमें किसने दी है? ये डेफिनेशन दी है सामंड महोदय ने। अभी सामंड महोदय की जिस डेफिनेशन की अपन बात कर रहे हैं उसको अक्सर से ऐसा का ऐसा इन्वर्टेड कोमा में डाल के कोटेशन को पूछा गया है। अगला सवाल देखिए, ग्यारह नंबर का सवाल जो है वो ऊपर वाली डेफिनेशन पर ही आधारित है। देखिए ऊपर जो अपन ने पढ़ा है उसके हिसाब से आपको करना है। ग्यारहवां प्रश्न देखिए, सामंड की परिभाषा के अनुसार अपकृत्य के आवश्यक तत्व हैं। तो पहला ये एक दीवानी दोष है या एक सिविल दोष है, तो बिल्कुल ये बात अपकृत्य विधि की परिभाषा में सामंड ने स्वीकार की है।
दूसरी बात देखिए, इसका उपचार अप्रिनिर्धारित नुकसानी है, इस बात को भी स्वीकार किया है सामंड महोदय ने। और तीसरी बात, ये संविदा भंग, न्यास भंग या सामयिक आभारों से भिन्न है, ये तीसरी बात भी सामंड ने स्वीकार की है। कहने का मतलब कि सामंड की डेफिनेशन में अपकृत्य विधि के संबंध में जो बात कही गई है, उससे जो एलिमेंट्स हमारे सामने उभर कर आते हैं वो ये हैं। देखिए, ये उपयुक्त तीनों कथन सही हैं। ये एग्जाम का मोस्ट कॉमन पैटर्न है और ये नेट और यूपीएससी की एग्जामिनेशंस में काफी बार डिस्कस किया गया सवाल है। नेक्स्ट बात जो मैं आपके साथ इसी डेफिनेशन के ऊपर करना चाहता हूं वो देखिए, आपके सामने सवाल नंबर 12 है। इसमें सामंड के सिद्धांत को कपोत खाने का सिद्धांत या पिजन होल थ्योरी की संज्ञा जो है वो किसने दी है? तो ये बात मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूं कि ये बात जो है आलोचना स्वरूप पिजन होल थ्योरी जो शब्द है या टर्म जो है वो सामंड की थ्योरी के लिए किसने दिया है? विनफील्ड ने दिया है। इसी डेफिनेशन से संबंधित जो अगली बात आपको मैं बता, अपकृत्य एक दीवानी दोष है। ये देखो, अभी मैं बात कर रहा था कि कई बार किसी थिंकर की विस्तृत व्याख्यात्मक डेफिनेशन को बहुत ही समराइज रूप दिया जा सकता है। तो सामान्यतः एग्जामिनेशन में सामंड की डेफिनेशन को बहुत ही ब्रीफली या संक्षिप्त करके पूछा जाता है, तो ये फॉर्म होती है बहुत बार। जैसे जब पहले सेट की बात करते हैं या फिर आरएस प्रीलिम्स में जब लॉ सब्जेक्ट हुआ करता था, उस समय इस प्रश्न को काफी बार हमने एग्जामिनेशंस में फेस किया है। अब करते एक दीवानी दोष है, ये सामंड की डेफिनेशन का ब्रीफ है, तो यहाँ इसका उत्तर भी आपको क्या मिलेगा? सामंड मिलेगा। तो यहाँ देखिए, सामंड की डेफिनेशन को विभिन्न एग्जामिनेशंस में जिन जिन डायमेंशन से आपको पूछा जा सकता है, उस हर एक डायमेंशन से मैंने आपको डिस्कस करके बताया है। तो ये टॉर्ट के ऊपर पहली डेफिनेशन जो अपन ने डिस्कस की है वो डेफिनेशन जो है वो किससे संबंधित है? सामंड से संबंधित है। अभी देखो, क्लास की आइडल जो ड्यूरेशन है उसको ध्यान में रखते हुए आज की कक्षा में मैं इतना ही डिस्कस करूंगा, क्योंकि इस वीडियो का या इस इंट्रोडक्टरी चैप्टर का कुछ पार्ट जो है वो इसमें रह गया है, क्योंकि अभी तक अपन ने विचारकों की डेफिनेशंस में से केवल एक सामंड की डेफिनेशन को डिस्कस किया है। बाकी जो डेफिनेशंस हैं उनको मैं अगली कक्षा में आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा अपन इस क्लास में डिस्कस करते हैं तो डेफिनेटली क्लास की जो साइज है वो बढ़ जाएगी और आयुक्तालय के निर्देशानुसार इसकी जो स्टैंडर्ड लेंथ है वो ज़्यादा हो जाएगी। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको कोई फ़ायदा मिलेगा और ये भी उम्मीद करता हूँ कि जो इस चैनल के कंडक्टर बॉडी है वो अगर किसी प्रकार की सुधार की गुंजाइश निसंदेह है, कमी हर वीडियो में रहती है, तो अगर किसी प्रकार की गुंजाइश उनकी नज़र में आती है तो निश्चित तौर पर समय-समय पर हमें इस चीज़ से अवगत करवाएं और कोशिश करेंगे कि इस चैनल के माध्यम से हम कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस में जो बातें हैं उनको ठीक से डिस्कस कर पाएँ और उन टॉपिक्स को इग्नोर करें जिनका कंपटीशन से रिलेशन कम होता है, क्योंकि बेसिकली ये जो चैनल है वो कॉम्पिटिटर्स के लिए है। Thank you so much.